Hello guys, welcome back to another video. आज का जो हमारा वीडियो है बहुत ही मतलब ख़ास है, क्योंकि आज हम क्लास सिक्स के लिए आपका जो कह सकते हैं जो आपका जो chapter का नाम है भोजन, यह मैं आज के इस वीडियो में आपको यह जो पूरा अध्याय ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। तो मैं आज के इस वीडियो में क्या कर दूंगा, तो आपका जो क्लास सिक्स का जो भोजन chapter का नाम है वह आपको मतलब ख़त्म कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है कि एक ही वीडियो में यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, एक ही वीडियो में chapter समाप्त, ठीक है। मैंने यार, मैंने सोचा था कि दस दस मिनट का वीडियो बनाऊँ, लेकिन यहाँ पर मैंने आपको ही सुविधा के लिए मैंने सोचा कि यार एक ही वीडियो में समाप्त कर देंगे तो बेहतर होगा, ठीक है। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको सबसे पहले तो यह क्लियर करूँगा कि अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा ना, तो आप ना यार वीडियो के नीचे कुछ भी लिख देना, यानी आपके मन में जो भी आएगा आप नीचे ज़रूर लिखना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और भी चीज़ें हैं जो कि आप इजीली समझ सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है कि साथ ही पीडीएफ मिलेगा। तो गाइज यहाँ पर आपको ना नोट्स मिलेंगे, अगर आप नहीं लिख पाएंगे वीडियो में तो आपको नोट्स मिलेंगे और आप इजीली यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले भाई का नाम जान लो, मेरा नाम है पप्पू और आप सभी का स्वागत है हमारा प्लेटफॉर्म science mahal पर। तो यार वीडियो स्टार्ट है और आप देखने का इजीली प्रयास कीजिए। तो सबसे पहले हम जानेंगे इस वीडियो में कि आखिर भोजन होता क्या है। तो अगर आप देखें तो यहाँ पर आप भोजन का परिभाषा इजीली दे सकते हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल, चावल, आटा, सत्तू, सब्जी, मांस, मछली, अंडा इत्यादि, ये सब भोजन कहलाते हैं। अगर आप इजीली परिभाषा देखें तो क्या लिखा हुआ है कि दाल, चावल, आटा, सत्तू, सब्जी और मांस, मछली, अंडा इत्यादि, ये सब क्या है गाइज, भोजन है। तो क्या आपको भोजन समझ आई आई कि नहीं आई, आप नीचे ज़रूर लिखेगा। तो चलिए अब अब हम चलते हैं आगे की बातों पर और देखते हैं कि आगे अब हम किस किस चीज़ों को सीखने वाले हैं। तो ध्यान दीजिएगा बातों पर, जो बातों को मैं अभी शेयर करूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यार लिखा क्या हुआ है कि हारी, आखिर हारी होता क्या, ठीक है। तो अब हम समझा क्या रहे हैं कि हारी जो होता है ना, वह आखिर होता क्या। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हारी का जो डिफिनेशन है कुछ इस प्रकार के कि खाने वाले जंतु को हारी कहते हैं। गाइज कहने का मतलब है कि आप भी एक हारी हो, क्योंकि आप खाना खाते हैं। जी हाँ, आप खाना खाते हो, हम भी खाते हैं, तो हम भी एक हारी हैं और आप भी एक हारी हैं। तो यह भी बातें आपको इजीली समझ में आ गई होगी कि हम हारी किसको कहते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम चलते हैं आगे की बातों पर कि आगे की बातों में अब हम क्या सीखने वाले हैं। तो आइए दोस्तों अब हम चलते हैं, समझते हैं कि शाकाहारी आखिर होता क्या है।
तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि शाकाहारी क्या है। तो इजीली अगर आप परिभाषा देखें गाइज, यानी मेरे प्यारे साथी, मेरे प्यारे भाई, यहाँ पर अगर आप देखें परिभाषा तो कुछ इस प्रकार की है कि लिखा क्या हुआ है कि वैसे जंतु, जरा सा आप सब्र कीजिए ना। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि वैसे जंतु जो केवल पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाते हैं, तो गाइज वही आपको कहलाते हैं शाकाहारी। तो गाइज क्या आपको शाकाहारी समझ आई कि नहीं आई? कह सकते हैं कि वैसे जंतु जो केवल पेड़ पौधे से ही प्राप्त भोजन को खाते हैं उन्हें हम कहते हैं गाइज शाकाहारी। अगर आप एग्जाम्पल देखना चाहते हैं तो यार कुछ इस प्रकार की है, आप यहाँ पर इजीली देख सकते हो। जैसा कि आप गाय जानते हैं, तो यहाँ पर आप गाय जानते हैं तो गाय क्या है, एक शाकाहारी जंतु है। यानी कह सकते हैं ये सब जो जंतुएं हैं ये क्या खाते हैं, तो पेड़ पौधे से प्राप्त। अब गाइस पेड़ पौधा से क्या होगा प्राप्त, जैसे कि फल और घास और सब्जियां। तो ये सब जो हमारी गाय होती है खाती है, भैंस भी खाती है, बकरी, भेड़ इत्यादि इत्यादि। कहने का मतलब होगा कि और भी सारे जंतु हैं जो कि क्या है आपको शाकाहारी होते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे। तो आइए दोस्तों अब हम चलिए सीखते हैं कि मांसाहारी आखिर होता क्या है। मांसाहारी क्या है, किसे कहते हैं, से आप क्या समझते हैं। अगर आपको कुछ भी दिया रहे तो बस आपको याद रखना है मैं जो यहाँ पर दूंगा। तो आपको जो भी आता है परिभाषा आप वही लिखे, आप घबराए नहीं। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि वैसे जंतु जो केवल दूसरे जंतुओं को मारकर भोजन खाते हैं तो उसे हम कहते हैं मांसाहारी। तो गाइस यहाँ पर अगर आप परिभाषा देखें तो लिखा क्या हुआ है कि वैसे जंतु, कौन जंतु, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शेर, बाघ, चीता, सियार इत्यादि इत्यादि। कहने का मतलब और भी सारे जंतु, ठीक है। तो ये सब जो जंतु है ना, जैसा कि शेर, बाघ, चीता और सियार, ये सब जो जंतु है ना गाइस, ये दूसरे जंतुओं को मार कर खाते हैं, यानी दूसरे जंतुओं पर यह निर्भर रहते हैं, ठीक है। इन्हें घास से मतलब ही नहीं है, इन्हें सब्जी से मतलब ही नहीं है, ये केवल और केवल दूसरे जंतुओं को मार कर क्या करते हैं, यह अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो यह भी बात आपको आसानी से आ गई होगी, तो आ गई होगी। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो लिखा क्या हुआ है कि सर्वाहारी आखिर होता क्या है, क्या है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर परिभाषा जो है कुछ इस प्रकार की है कि यहाँ पर आप देखें तो वैसे जंतु जो पेड़ पौधे एवं जंतु दोनों से प्राप्त भोजन खाते हैं तो उन्हें हम कहते, उन, मतलब उनको ही हम कहते हैं सर्वाहारी। गाइस कहने का मतलब है कि वैसे जंतु, अब जैसे कि मनुष्य हो गए, भालू हो गए, सुअर, बंदर, शुतुरमुर्ग, गिलहरी, कुत्ता, ये सब जितने भी जंतुएं हैं ना गाइज, ये क्या करते हैं कि पेड़ पौधे से, तो पेड़ पौधे से आपको सेब, फल, साग, सब्जी ये सब आपको प्राप्त होता है, दाल। और जंतुओं से अगर बात करें तो कह सकते हैं मीट, और कह सकते हैं अगर मांस, मछली, अंडा, ये सब क्या है, तो जंतुओं से प्राप्त होने वाला भोजन है, तो इन्हें हम भी खाते हैं और भालू भी खाते हैं और मतलब पेड़ पौधे से भी प्राप्त भोजन को खाते हैं और जंतुओं से भी प्राप्त भोजन को खाते हैं। तो पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन तो आपको पता है कि क्या-क्या होता है और जंतुओं से भी प्राप्त भोजन क्या-क्या होता है ये भी आपको पता है, ठीक है। तो यह आपको आसानी से आई कि नहीं आई? तो आइए दोस्तों अब चलते हैं आगे की ओर। अब आगे हम क्या सीखने वाले हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आगे लिखा क्या हुआ है, इजीली आप देखिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये भोजन हमारे लिए क्यों आवश्यक है। जी हाँ गाइस, यह जो अभी भी मैं आपको जो दिखा रहा हूँ, यह भोजन हमारे लिए क्यों आवश्यक है, क्या आप बता सकते हैं? तो आप बहुत ही इजी से बता सकते हैं कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि भोजन शरीर को ऊर्जा प्रदान करती है। जी हाँ गाइस, भोजन जो होता है वो शरीर को क्या करता है, ऊर्जा प्रदान करता है। हमें जीवन जीने के लिए इसे बहुत आवश्यक होता है और भोजन के बिना हम एक पल भी नहीं रह सकते हैं, इसलिए क्या है कि भोजन हमारे लिए आवश्यक है। तो अगर आपसे अगर पूछ दे तो आपको यही जवाब देना है कि हाँ, भोजन जो होता है ना, ये हमारे लिए ऊर्जा का काम करता है और भोजन नहीं रहेगा तो हम एक पल भी जीवित नहीं रह सकते, ठीक है। तो इसलिए हमारा जो भोजन है ना, बहुत ही आवश्यक है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका परिभाषा है, आप लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोक रोक कर लिख लीजिए, ठीक है। अगर आपको यहाँ तक की बात समझ आई हो तो वीडियो को कर देना लाइक और चलते हैं आगे की बातों पर। तो आइए दोस्तों यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि लिखा गया है पोषक तत्व क्या है। तो गौर कीजिएगा बातों पर, जो बातों को यहाँ पर मैं देने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आसानी से लिखा क्या हुआ है कि कार्बोहाइड्रेट, ओहो, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण मुख्य ये क्या है, ये पोषक तत्व है। गाइस कहने का मतलब है कि हमारा जो कार्बोहाइड्रेट है, जो प्रोटीन है, जो वसा है और विटामिन है और जो खनिज लवण है, ये सब आपके भोजन के क्या है, पोषक तत्व हैं। तो अगर कहीं पर भी आपको अगर ये सब नज़र आ जाए, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण, ये सब आपको कहीं भी नज़र आ जाए तो आप समझ लीजिएगा कि यह जो है ना, ये क्या है, पोषक तत्व है। तो ये सब अगर आपसे पूछ भी दे कोई कि यार कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन और खनिज लवण ये सब कहाँ पाए जाते हैं, तो बस आपको बतानी है भोजन में, ठीक है। और इसके अलावा आप देख सकते हैं लिखे लिखा क्या हुआ है कि इसके अतिरिक्त, यानी इसके अलावा हमारे भोजन में रुचांश, रुचांश क्या होता है, आ, मतलब रुचांश क्या होता है मैं आपको अभी भी आगे बताऊंगा। और जल भी होना क्या है, आवश्यक है, यानी जल भी क्या होता है वहाँ में, वहाँ पर शामिल होता है, ठीक है। तो यह भी बातें आपको यहाँ पर क्लियर हो गई होगी। तो अब हम समझते हैं कि आखिर आगे की बातें क्या है। तो आइए दोस्तों अब हम आगे की बातों को चर्चा करते हैं।
तो अगर आप इजीली यहाँ पर देखें तो लिखा क्या हुआ है कि कार्बोहाइड्रेट का स्रोत। अब बात आती है कार्बोहाइड्रेट क्या है। तो गाइस कार्बोहाइड्रेट क्या है, एक भोजन का क्या है, यह क्या है, पोषक तत्व है। तो कार्बोहाइड्रेट क्या है, तो आपको याद रखनी है पोषक तत्व है, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको ऊपर अभी भी बताया है कि पोषक तत्व क्या होते हैं, तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण। तो अब हम समझते हैं गाइज कि यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट का स्रोत, अब स्रोत कहने का मतलब अब क्या हो सकता है। तो गाइज यहाँ पर आपको बात ये याद रखनी है कि स्रोत का मतलब आप ऐसा समझिए कि कार्बोहाइड्रेट ना यार कहाँ कहाँ से आता है, यानी किस किस चीज़ में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो लिखा क्या हुआ है, आप बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है चावल, गेहूं, मक्का, साबूदाना और ईख, तरबूज, शकरकंद, बैगन, सब्जियां इत्यादि। गाइस कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो चावल, गेहूं, मक्का, साबुत दाना, ईख, तरबूज, शकरकंद, बैगन, सब्जियां इत्यादि, तो गाइस ये सब में क्या होते हैं कि आपको कार्बोहाइड्रेट पाए जाते हैं, ठीक है। तो इत्यादि इसमें लिखा भी हुआ है और भी सारे बहुत सारे सब्जियां हैं जिनमें भी क्या होता है कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। लेकिन यहाँ पर मैं नोट्स तैयार करवा रहा हूँ जिससे आपको एग्जाम देने में दिक्कत न हो, ठीक है। तो जल्दी जल्दी में मैं हालांकि अब बोलूँगा और आप यहाँ पर जल्दबाजी में समझने का प्रयास कीजिएगा। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातों और देखिए यहाँ पर गौर से। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो लिखा हुआ है प्रोटीन का स्रोत, ठीक है। तो अब हम समझते हैं कि प्रोटीन का स्रोत यानी प्रोटीन किस किस चीज़ों में पाई जाती है, प्रोटीन किस चीज़ में होती है। तो आपको याद रखनी है कि चना, मटर, मूंग, मसूर, उड़द, सोयाबीन और राजमा, लोबिया, गेहूं, मक्का, मांस, मछली, अंडा, दूध एवं यकृत, ये सब में क्या होता है ना यार, प्रोटीन पाई जाती है, ठीक है। तो यह भी बात आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, यह आपको समझ आ रही है कि नहीं आ रही है? समझ आ रही है तो यार वीडियो को कर दो लाइक। और चलिए अब हम समझते हैं आगे, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे की बातें क्या है कि वसा के स्रोत, यानी अब बात आती है कि वसा अब किस किस चीज़ों में पाई जाती है। तो आप यहाँ पर गौर कीजिएगा। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, इजीली आप देख सकते हैं कि सभी तेलें या वह किसी भी चीज़ का तेल हो, जैसे आप देख सकते हो वनस्पति घी, नारियल का तेल या सूरजमुखी का तेल, या कह सकते हैं सरसों का तेल या सोयाबीन का तेल, यानी कुछ भी का तेल हो उसमें वसा उसमें पाई जाती है तो पाई जाती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिखा क्या है कि सभी तेल, मक्खन, शुद्ध घी, वनस्पति घी और वनस्पति यानी पेड़ पौधे से प्राप्त होने वाला घी, ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं नारियल और सूर्यमुखी का तेल और सरसों का तेल और सोयाबीन का तेल और इसके बाद अंडा, क्रीम, मछली, मक्खन, दूध, सुअर का मांस। तो गाइस ये सब जो है ना, इन सभी में क्या पाया जाता है, तो वसा पाई जाती है इत्यादि, ठीक है। तो ये सब क्या है, वसा के स्रोत हैं, ठीक है। तो यह भी बात आपको क्लियर हो गई होगी। अब चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो आइए दोस्तों अब चलते हैं आगे की ओर। तो यहाँ पर आप इजीली देखें तो लिखा क्या हुआ है, विटामिन के स्रोत। तो यहाँ पर आपको इजीली दिख पा रहे होंगे कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, विटामिन के स्रोत, और जिसमें मैंने यहाँ पर बहुत ही इजी से लिख दिया हूँ। ओहो, तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो यहाँ पर आप यहाँ पर देखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, दूध, मछली का तेल और गाजर, पपीता और आम, यकृत, चना, जौ, टमाटर, आंवला, अमरूद, सेब, हरी मिर्च और दूध, मक्खन और अंडा और मछली एवं सुअर का मांस इत्यादि। ये सब जो है ना, ये क्या है, विटामिन का स्रोत है। यानी विटामिन का स्रोत कहने का मतलब कि विटामिन इन इन चीज़ों में क्या होती है, पाई जाती है, ठीक है। तो यह भी बात आपको क्लियर हो गई होगी। अब हम समझते हैं आगे। तो यहाँ पर विटामिन की ये क्या है, स्रोत है, लेकिन यहाँ पर बात आती है विटामिन को और भी कैटेगरी है, जैसे कि vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K, ये सब आपके क्या है, विटामिन के भाग हैं। तो यहाँ पर जो मैं अभी भी यहाँ पर दिया हूँ, यह क्या है, सभी विटामिन के क्या थे, ये आपको स्रोत थे, ठीक है। तो और भी सारे हैं, बहुत सारे, लेकिन आपको यहाँ पर इतना ही याद रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो लिखा क्या हुआ है, विटामिन ए के स्रोत। यानी अगर आप देखें तो दूध, मछली का तेल, आम, गाजर, पपीता इत्यादि, ये सब जो है ना विटामिन ए का स्रोत है। यानी विटामिन ए हमारा दूध, मछली का तेल और आम, गाजर और पपीता, ये सब में क्या होता है, पाया जाता है, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं कि आखिर विटामिन बी और एवं सी का स्रोत यहाँ पर इजीली आप देख सकते हैं। तो मैंने यार यहाँ पर इसको जरा सा इसको जूम करते हैं और आप देखिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, विटामिन बी एवं सी के स्रोत। विटामिन बी एवं सी के स्रोत, यानी विटामिन बी और सी किस किस चीज़ों में पाई जाती है। तो मैंने आपको यहाँ पर बहुत सारे चीज़ों को यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है, आप इजीली देखकर समझ सकते हैं कि आखिर ये सब क्या क्या है। तो मैं यहाँ पर हाल ही हाल ही मतलब जल्दबाजी में यहाँ पर पढ़ता हूँ और आप यहाँ पर देखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर आप देखें तो अंकुर चना है और इसके बाद है यकृत, टमाटर और भूसी, दारा मतलब कह सकते हैं, और गेहूं का आटा और अंडे की जर्दी और हरी पत्तियाँ जैसे साग, बादाम और अखरोट और बिना पॉलिश किया हुआ क्या चावल, और इसके बाद कह सकते हैं पौधों के बीज, सुपारी, नारंगी, अंगूर और दूध और ताज़े सेम और ताज़े मटर, दाल, जिगर, वनस्पति, साग, सब्जियां और आलू, मेवा, खमीर, मक्की, चना, नारियल, पिस्ता, ताज़े मेवे, पत्ती गोभी, दही, पालक, बंद गोभी। तो गाइज यहाँ पर ये सब जितने भी चीज़ हैं ये सब क्या है, तो विटामिन आपको ए एवं विटामिन सॉरी विटामिन बी एवं विटामिन सी के क्या है, ये स्रोत है। हालांकि vitamin B, vitamin C, vitamin A, vitamin D ये सब ए, मतलब एक दूसरे से क्या होते हैं, मेल मिलाव होते ही होता है, कुछ ना कुछ आपको मिलाव होंगे ही होंगे। यानी विटामिन ए में अगर दूध है तो विटामिन सी में या तो डी में उसमें दूध होगा ही होगा। तो यहाँ पर जो मैं आपको दिया हूँ यह क्या है, तो विटामिन बी एवं सी के क्या है, स्रोत है, ठीक है। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें जो कि आप यहाँ पर इजीली देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखें तो क्या है, विटामिन डी के स्रोत, ठीक है। तो विटामिन डी के स्रोत में आपका आ जाता है दूध, मक्खन, यकृत और अंडा और मछली और पनीर इत्यादि। ये सब जो हमारे पास आपको दिख रहे हैं यह क्या है, तो आपको विटामिन डी के क्या है, स्रोत हैं, ठीक है। तो यह भी बातें आपको ना यार कि इजीली आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है, खनिज लवण के स्रोत, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, खनिज लवण के स्रोत। तो खनिज लवण क्या है यार, तो खनिज लवण हमारा क्या है, पोषक तत्व है, ठीक है। तो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं तो खनिज लवण के जो स्रोत होते हैं ना, उसमें आपको चार कैटेगरी के लोग उसमें आ जाते हैं, जैसे कि आयोडीन और इसके बाद फास्फेर सॉरी फास्फोरस, लौह, कैल्शियम। तो अब हमको समझना पड़ेगा खनिज लवण के स्रोत से पहले अब हम हमको समझना पड़ेगा, यानी इन सभी स्रोतों को अगर मिला दे तो हमारा बन जाता है खनिज लवण का स्रोत, ठीक है। तो यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं कि हमारा आयोडीन का स्रोत लिखा हुआ है। तो आयोडीन का जो हमारा स्रोत होता है आप यहाँ पर इजीली देख सकते हैं, मछली, ओहो, केकड़ा और आयोडाइज नमक और अदरक, समुद्री उत्पाद और कह सकते हैं इत्यादि, ठीक है। तो आप यहाँ पर इजीली देख सकते हैं और समझ सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो ज़्यादा लंबी होगी ही नहीं और फिर भी मैं इसको समाप्त कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो वीडियो है उन्नीस मतलब साढ़े उन्नीस मिनट का हो चुका है, ठीक है। तो अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर आप इजीली देखें तो यार यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, फास्फोरस का स्रोत। तो फास्फोरस का स्रोत कहने का मतलब कि फास्फोरस किन किन चीज़ों में पाई जाती है। तो यहाँ पर इजीली आप देखें तो लिखा क्या हुआ है, केला, दूध, मिर्च, फ्रेंच बीन और बादाम और इत्यादि। यानी फास्फोरस जो होता है ना, केला में, दूध में, मिर्च में और फ्रेंच बीन और बादाम और इत्यादि, ये सब में क्या होते हैं, आपको पाए जाते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बात है। तो दोस्तों आइए अब यहाँ पर हम देखते हैं लौह के स्रोत, यानी लौह हमारा किस किस चीज़ों में पाई जाती है, ठीक है। तो लौह का स्रोत यानी आयरन का स्रोत, तो यहाँ पर आप इजीली देखें तो लौह का जो स्रोत है यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर पालक, सेब, मड़ुआ, जिसको मड़वा यहाँ पर लिखा गई है, तो मड़ुआ और साबुत अनाज यहाँ पर साथ ही होती है ना, और यकृत इत्यादि, ये सब जो है ना ये आपके लौह के स्रोत हैं। तो लौह क्या है, तो आपका यह पोषक तत्व है, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि यहाँ पर जो मैं बात कर रहा हूँ अभी अभी खनिज लवण के हम स्रोत बात कर रहे हैं, तो यार खनिज लवण है, आखिर है क्या, तो खनिज लवण आपको क्या है, पोषक तत्व है, ठीक है। तो अब हम समझते हैं कैल्शियम का स्रोत। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैल्शियम का जो स्रोत है यहाँ पर इजीली दिख रहा होगा, दूध, अंडा, मूली, सलगम, केला इत्यादि, ये सब जो है ना यार कैल्शियम का स्रोत है, यानी कैल्शियम इन इन चीज़ों में पाई जाती है, ठीक है। और समझते हैं यहाँ पर बहुत ही अब हो गई हमारा स्रोत का खेला खत्म। तो मैं आपको और भी बता दे रहा हूँ कि हमारा जो स्रोत होता है उसमें vitamin B one, vitamin C one और कह सकते हैं कार्बोहाइड्रेट और वे सब का बहुत सारे अभी स्रोत हैं, बट आपको सिक्स क्लास में ज़्यादा नहीं पढ़नी है। जो मैं यहाँ पर बताया हूँ बताया हूँ स्रोत, उतना ही आपको यहाँ पर पढ़नी है। तो अब हम समझते हैं क्लास सिक्स का ही है, तो अब हम समझते हैं यहाँ पर कि आखिर संतुलित आहार होता क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं लिख दिया हूँ कि संतुलित आहार किसे कहते हैं। तो गाइज संतुलित आहार किसे कहते हैं, ठीक है। तो अब हम समझते हैं संतुलित आहार आखिर होता क्या है। तो संतुलित का मतलब होता है भरपूर और आहार का मतलब होता है भोजन। अगर आपसे सवाल अगर एग्जाम में पूछ दिया जाए कि संतुलित आहार क्या है, संतुलित आहार से आप क्या समझते हैं और संतुलित आहार का परिभाषा दें, तो आपको जो मैं दूंगा यहाँ पर ना यार वही आपको वहाँ पर लिखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर इजीली आप परिभाषा देख सकते हैं जो कि कुछ इस प्रकार की है। तो देखिए, तो यहाँ पर लिखा हुआ है भोजन में सभी पोषक तत्वों, तो यार आपको मैंने पोषक तत्व तो बताया ही है कि पोषक तत्व हमारा होता है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण। तो ये सब क्या है यार, पोषक तत्व हैं, ठीक है। तो अगर भोजन में सभी पोषक तत्व उपस्थित हो तो वही आपका क्या कहलाता है, संतुलित आहार। क्या आपको यहाँ तक की बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? मुझे उम्मीद है कि आप यहाँ तक समझ गए होंगे। तो अगर आप समझ गए हैं तो यार वीडियो को लाइक कर दो और बढ़ते हैं आगे की ओर। और मैं बार बार लाइक करने के लिए क्यों कह रहा हूँ यार, आप मुझे अगर कुछ देना चाहते हो ना तो बस एक सब्सक्राइब कर दो, बस और कुछ नहीं, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें और बहुत ही इजीली आप, और हाँ आप हम पर छोड़ दीजिए, मैं आपको जो समझाऊंगा बहुत ही बारीकी से समझाऊंगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ लाल रंगों के खाद्य सामग्री, यानी लाल रंगों वाली खाने वाली जो सामान होती है वे आपको क्या-क्या होती है। तो मैंने यहाँ पर तीन ही उदाहरण लिया है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, टमाटर, गाजर, सेब और इत्यादि। ये सब जो होते हैं ना यार लाल होते हैं, ठीक है। तो यह भी बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो अब हम समझते हैं सफ़ेद रंगों वाली खाद्य सामग्री, यानी सफ़ेद रंग वाली खाने वाली सामान, ठीक है। तो अगर आप इजीली देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ आपको जवाब मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चावल, दूध, अंडा और आलू और इत्यादि। तो गाइज क्या यह आपको बात समझ आई कि नहीं आई? मुझे आशा है कि यह भी आपको समझ आ गई होगी। तो अब हम समझते हैं हरे रंग की खाद्य सामग्री। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हरे रंग की खाद्य सामग्री, थोड़ा सा इसको अगर बड़ा कर लेना तो और भी आपको बेहतर समझ में आएगी। तो यहाँ पर हरे रंग की खाद्य सामग्री यानी हरे रंग के खाने वाले सामान, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मटर, कद्दू, दूध, नेनुआ, पालक। सॉरी, यहाँ पर दूध जो है ना यार हरे रंग की नहीं है, तो मैंने यहाँ पर दूध को गलती से क्या कर दिया है, यहाँ पर मैंने लिख दिया। तो यह आपको यहाँ पर नहीं लिखनी है तो नहीं लिखनी है, ठीक है। तो गाइस यह भी बात है आपको क्लियर हुआ यार कि नहीं हुआ, ठीक है। अगर हुआ हो तो यार वीडियो को कर दो, क्या कुछ नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर अब आप देखिए, अब हम समझते क्या है जंक फूड या फास्ट फूड आखिर होता क्या है। जंक फूड का ही इंग्लिश होता है फास्ट फूड। तो मैंने यहाँ हिंदी में ही क्या कर दिया, टाइप कर दिया है। तो आप यहाँ पर देखिए कि समझने यहाँ पर क्या वाले हैं। तो चाउमीन, ब्रेड और देखिए यहाँ पर, यहाँ तो यहाँ पर आप देखें तो chowmein, bread chop, pizza, pav bhaji, burger, छोला चाट इत्यादि को हम बोलते हैं यार जंक फूड। तो जंक फूड हम किसको कहेंगे? तो गाइज आपको ना यार जवाब मिल गया होगा कि जंक फूड हम किसको कहते हैं। तो junk food chowmein, bread chop, pizza, pav bhaji, burger, छोला चाट इत्यादि को ही हम क्या कहते हैं, जंक फूड कहते हैं। जैसा कि आप बाजार में जाते होंगे तो आपको आसानी से देखने को मिलेगा। तो गाइज वही तो होता है आपको जंक फूड। क्या यह भी बात आपको समझ आई, समझ आई कि नहीं आई? आप यार वीडियो के नीचे ना यार ज़रूर लिखना, ठीक है। तो मैं आपको यही क्लियर करने वाला हूँ इस वीडियो में कि जो मैं यहाँ पर बताता हूँ ना, अगर आपको नहीं समझ आता है तो यार आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिख देना, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम आगे की बातों को समझते हैं जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है आप इजीली देख सकते हैं कि पोषक तत्व नष्ट हो तो बचाने के लिए कुछ सावधानियाँ। तो यहाँ पर मैं बतलाऊंगा कि पोषक तत्व तो आपको पता ही है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण। तो इसको बचाने के लिए हम कुछ यहाँ पर सावधानियाँ ले लेते हैं ताकि हमको फ़ायदा होगा या आपको भी फ़ायदा होगा, ठीक है।
तो यहाँ पर आप आसानी से देखिए तो यार साथी यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि छिलका उतार कर सब्जी एवं फलों को ना खाएं, इससे ये होगा कि आपका ना कार्बोहाइड्रेट, विटामिन एवं प्रोटीन एवं वसा क्या होगा, नष्ट हो जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं चावल, आटा, डालो यानी कह सकते हैं दालो, ठीक है। तो यहाँ पर डालो लिखा गया है, तो चावल, आटा और डालो यानी दालों को बार बार ना धोएं। इससे ये होता है कि यार विटामिन एवं खनिज लवण क्या हो जाते हैं, आपको विटामिन एवं खनिज लवण, प्रोटीन और वसा इत्यादि ये सब नष्ट हो जाते हैं। कहने का मतलब है कि यार आपके घरों में सब्जियां, फल ये सब आपको होते होंगे, तो उन्हें आप धोकर खाएं, न कि उसे छीलकर खाएं। इससे ये होगा कि अगर आप छीलकर खाएंगे तो आपको ना उसमें से कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा और विटामिन एवं खनिज लवण यार नष्ट हो जाएंगे। तो खाने का ही फ़ायदा ही क्या रह जाएगा अगर आप धोकर अथी मतलब छील कर खाएंगे। तो इसलिए आप चावल और आटा इत्यादि को बार बार ना धोएं और आटा में से चोकर आप ना निकाल के खाएं। इससे आपको अगर निकाल के खाते हैं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, अगर आप ऐसे ही खाते हैं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा करेगी यानी आपको लाभ होगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम समझते हैं आगे की बातें और आप यहाँ पर गौर कीजिए। तो अब हम समझते हैं कि यार कुपोषण आखिर होता क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि कुपोषण क्या है, कुपोषण से आप क्या समझते हैं, कुपोषण आखिर होता क्या है। तो मैं जो यहाँ पर यार शेयर करूँगा ना वही आपको लिखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने कुपोषण का जो डिफिनेशन लिखा है यह कुछ इस प्रकार की है कि जब शरीर को आवश्यक मात्रा में पोषक तत्व नहीं मिलते हैं तो इस स्थिति को हम कुपोषण कहते हैं। गाइज कहने का मतलब हमारा यह है कि हम जब भोजन खाते हैं तो ज़रूरत जितना हमें है उतना अगर उसमें पोषक तत्व नहीं होंगे, पोषक तत्व यानी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण नहीं होंगे तो यार भोजन करने और न करने का क्या फ़ायदा। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब शरीर को आवश्यक मात्रा में पोषक तत्व नहीं मिलते हैं तो इस स्थिति को हम कहते हैं कुपोषण। तो कुपोषण भी आपको इजीली समझ में आ गई होगी। तो अगर आप कुपोषण का जो उदाहरण देखना चाहते हैं तो यहाँ पर उदाहरण है कुपोषण का कि इसके कुछ उदाहरण हैं जैसे कि सूखा रोग और क्वाशियोरकर। तो अब हम समझते हैं कि सूखा रोग में आखिर क्या-क्या चीज़ों को सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पर आप गौर कीजिएगा बातों पर, यहाँ पर इजीली मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। तो गाइस सूखा रोग में होता क्या है आप यहाँ पर देखिए। सूखा रोग में आपको होता क्या है कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कम भोजन मिलने पर प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ना यार कम हो जाती है, जिससे हमारा शरीर दुबला पतला हो जाता है और पसली की हड्डियाँ दिखने लगती है। आपका जो छाती के पास की जो हड्डियाँ है ना वह आपको क्लियरली दिखने लगेंगे। तो समझ जाइए कि आपको क्या है, एक सूखा रोग है। अब ज़रूरी नहीं यार जब मतलब ज़्यादा दिखने लगेंगे तो, ठीक है। तो सूखा रोग हम, सूखा रोग में आखिर होता क्या है, तो बस आपको याद रखनी है कि कम भोजन अगर हम खाएंगे तो उसमें क्या होगा, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम हो जाएगी, तो यार हमारा जो शरीर है ना दुबला और पतला हो जाएगा, ठीक है, और पसली की हड्डियाँ दिखने लगेगी, ठीक है। तो सूखा रोग में आपको ये होता है, तो सूखा रोग भी आपको क्लियरली समझ में आ गई होगी। तो यह क्या है, कुपोषण का क्या है गाइज, उदाहरण है। तो गाइज क्या यह बात आपको आई कि नहीं आई, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर अगर आप देखें गाइस तो लिखा क्या हुआ है कि यदि भोजन में प्रोटीन कम हो तो बच्चे की वृद्धि यानी वह ज़्यादा बढ़ता नहीं है, बढ़ता यानी कह सकते छोटा है तो छोटा ही रह जाएगा, यानी वृद्धि उसका क्या होता है, रुक जाता है और उसका जो पेट होता है ना यार फूल जाता है। तो आप कभी छोटे बच्चे को देखे होंगे कि यार उनका जो पेट होता है ना मतलब ज़्यादा फूल जाता है और लेकिन वे छोटे ही होते हैं। इसका मतलब यह है कि उनका जो मम्मी है उन्हें भोजन में प्रोटीन कम दे रही है, इसकी वजह से उनका बच्चा का पेट फूला हुआ है और वे ज़्यादा छोटे हैं। तो क्वाशियोरकर में आपको यही होता है कि भोजन अगर में अगर भोजन में प्रोटीन कम होगा तो गाइज आपको ना यार बच्चे की वृद्धि यानी उसका जो लंबाई है क्या हो जाएगा, बढ़ेगा नहीं, उस स्थिति में आपको पेट जो है ना बच्चा को फूल जाएगा, ठीक है। तो यह भी बात यार आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, हम यार यार क्यों कह रहे हैं, आप मेरे साथी हो, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं आगे की बातें को हम क्या समझने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो लिखा क्या हुआ है कि पोषक तत्व ज़्यादा ले तो क्या होगा, यानी गाइज हम कह रहे हैं कि हमारा जो कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, वसा है, विटामिन है एवं खनिज लवण है इत्यादि, ये सब अगर हम ज़्यादा लें तो आखिर क्या होगा। तो बस आपको सिंपल सी बात यार याद रखनी है कि अगर हम ज़्यादा खाएंगे तो क्या होगा, नुकसान ही ना होगा यार। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने यार इजीली समझा रखा है आपको कि आपको विभिन्न प्रकार के क्या होंगे, रोग उत्पन्न होंगे। गाइस समझ आई कि नहीं आई? तो आपको विभिन्न प्रकार के रोग उत्पन्न होंगे, विभिन्न यानी अलग-अलग प्रकार के आपको रोग उत्पन्न होंगे और आप बहुत मोटे हो जाएंगे और आप ना कहीं चल सकते हैं ना कहीं घूर सकते हैं। तो इस इस चीज़ों का आपको सामना करना पड़ेगा। यानी कहने का मतलब है कि अगर आप ज़्यादा खाना खाएंगे यानी पोषक तत्व यानी अगर आप ज़्यादा खाएंगे यानी खाना ही समझिए, तो अगर हम ज़्यादा खाएंगे तो आपको यार किस किस चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं रोग आपके हो जाएंगे और आप ना कहीं चल सकते हैं ना घूर सकते हैं और आप बहुत क्या हो जाएंगे, मोटे हो जाएंगे, ठीक है। तो यह भी बात यार आपको क्लियर हो गई होगी। तो गाइज अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हो तो बस एक सब्सक्राइब दे दो, बस और कुछ नहीं।
ठीक है। और मैं आपके ही लिए मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब चलिए हम समझते हैं आगे की बातें। तो गाइज आइए अब हम आपको समझाते हैं कि दूषित भोजन हमें खानी चाहिए या नहीं खानी चाहिए। गाइज आपको दूषित भोजन पता है यानी खराब भोजन। अब खराब भोजन कहने का मतलब यह कि आप सब अगर इजीली देखें तो यार आप कभी बाज़ार गए हैं, अगर आप बाज़ार जाते हैं तो आप देखे होंगे कि यार बाज़ारों वाली जो हमारी जो मिठाई भोजनें होती है उन पर बहुत सारे मक्खियाँ लगती हैं। इसका मतलब यह है कि मक्खी वहीं लगती है जहाँ कि हमें खराब भोजन होता है। तो यार खराब भोजन को ही हम कहते हैं दूषित भोजन, ठीक है। और वैसे भी हमको करने से क्या हो जाएगा, हमें बहुत सारी चीज़ों को क्या करना पड़ेगा, सामना करने का, जैसे हमें बीमारियां हो जाएगी और हम जल्द मतलब ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। तो यार दूषित भोजन को हमें सेवन नहीं करना चाहिए, वो बहुत ही खतरनाक होती है। तो आपको दूषित भोजन अगर ज़्यादातर देखें तो आपको मिलते हैं मार्केट यानी बाज़ारों में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप यह भी बात क्लियर समझ गए होंगे। और चलिए अब हम आपको समझाते हैं आगे की बातें। तो अब हम चलिए आपको समझाते क्या हैं। तो आइए दोस्तों यहाँ पर आप देखिए कि मैं आपको समझाने क्या वाला हूँ। तो यहाँ पर आप इजीली देखें तो यार लिखा क्या है, विटामिन ए की कमी से कौन-कौन सी समस्या होती है। तो गाइज अगर आप विटामिन कम लेते हैं यानी विटामिन का कम सेवन करते हैं तो आपको ना यार रतौंधी हो जाएगी, यानी उसको और भी नाम से कह सकते हैं क्षीणता हो जाएगी, या कह सकते हैं दृष्टिहीनता हो जाएंगे, यानी आप दृष्टि पर कुछ भी चीज़ को नहीं देख पाएंगे, तो ये आपको हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आगे की बातें में देखिए लिखा क्या है, विटामिन बी की कमी से यानी विटामिन अगर बी का सेवन अगर आप कम करते हैं तो आपको बेरी बेरी आपको रोग उत्पन्न होने की संभावना है, ठीक है। तो यहाँ पर और भी बातें हैं जो कि आप इजीली देख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो विटामिन सी की कमी से समस्या जो आपको होगा ये होगा स्कर्वी रोग आपको उत्पन्न हो जाएगी अगर आप कम सेवन करते हैं तो। तो यह भी काफ़ी बातों को आपको ध्यान देना है। और ज़रा से इसको हम साइज छोटा करते हैं और आपको दिखलाने का प्रयास करते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं विटामिन डी की कमी से कौन से रोगों के हमें सामना हो सकता है, तो वह है रिकेट्स। अगर हम विटामिन डी का सेवन यानी विटामिन डी अगर हम कम खाते हैं तो आपको रिकेट्स रोगों का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो विटामिन ई की कमी से आपको क्या होगा ना कि त्वचा जो है ना आपको यार ख़राब हो जाएगा, यानी चमड़ी आपको शरीर पर से छूटने लगेगी, यानी आप अगर इजीली समझे तो हमारा जो पैर में जो होता है आपको उखड़ने लगता है चमड़ा, यानी स्किन, यानी कह सकते हैं त्वचा। और प्रजनन यानी कह सकते हैं जो हमारी बहनें माताएं जो होती है जब उनके जब बच्चे जन्म होते हैं तो उनमें भी बहुत सारे चीज़ों को समस्या करना पड़ता है। लाइक अगर बात करें तो कभी कल होता क्या है कि यार जब बच्चा जैसे ही प्रजनन यानी बच्चों का जन्म देना, तो बच्चों का जन्म देते समय हो सकता है माता की मृत्यु हो जाए, हो सकता है बच्चा की मृत्यु हो जाए। तो अगर आप विटामिन ई की सेवन कम करते हैं तो आपको ये सब चीज़ों को सामना करना पड़ेगा अगर कम खाते हैं तो।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और भी बातें हैं कि लिखा क्या है, विटामिन के की कमी से हमें क्या होता है ना कि अगर विटामिन के अगर हम कम खाएं तो हम अगर कहीं पर हमारा जो कट जाए तो रक्त वहाँ पर नहीं जमेगा, ठीक है। यानी कट जाएगा तो सभी के सभी हमारा जो खून है ना यार बह ही जाएगा, तो बह जाएगा खून तो आप समझ ही रहे हैं हमें क्या हो जाएगी, तो हमें यार हॉस्पिटल में जाना पड़ेगी और क्या, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर और भी देख सकते हैं जो कि बातें हैं और इजीली मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। तो यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट और वसा क्या है, ये सब ऊर्जा देने वाले भोजन है। अगर आप ये सब का सेवन अगर प्रतिदिन नहीं करते हैं तो आप चल भी नहीं सकते हो। यानी हम कार्बोहाइड्रेट और वसा का तो ज़रूर उपयोग कर ही लेते हैं दिन में, तो आपको बेहतर होता है क्योंकि कार्बोहाइड्रेट और वसा ना यार ऊर्जा देने वाला भोजन है, ठीक है। तो गाइज मैंने पीछे जो बताया था कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन वसा का स्रोत, वही आपका मेन है। अगर आप वे याद रखते हैं तो आप बहुत सारे चीज़ों का सामना इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो और भी बातें हैं कि लिखा क्या है, प्रोटीन शरीर के टूटे फूटे अंगों को क्या करती है, जोड़ती है, यानी यह क्या करती है, सहायता करती है। अगर हमारा शरीर कहीं पर टूट जाता है तो गाइज हम प्रोटीन का अगर ज़्यादा सेवन करें, यानी ज़्यादा अगर हम उपयोग करें, ज़्यादा अगर हम खाएं, तो हमारा जो टूटा फूटा अंग है ना यार वो जल्द ही ठीक हो जाती है, ठीक है। तो यह भी बातें आपको क्लियर हो गई होगी। और हम देखते हैं कि वीडियो हमारा उनचालीस मिनट का हो चुका है, यानी अब इसमें कुछ ही मिनट बाकी है चालीस मिनट होने में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और भी बातें हैं कि लिखा क्या है, विटामिन एवं खनिज लवण जो होता है हमें वह स्वस्थ एवं रोगों से लड़ने में क्या करता है, सहायता करता है। तो विटामिन एवं खनिज लवण का भी हमें काफ़ी ख्याल रखनी चाहिए। इससे ये होगा ना यार कि यार हमें क्या होगा कि जल्द ही जल्द रोग उत्पन्न नहीं होगा, और हम जब रोग ही नहीं उत्पन्न होगा तो यार हम ठीक तो होंगे ना। तो यही थी आपकी आज की इस बातें। तो यहाँ पर हाँ और एक बातें हैं जो कि आप देख सकते हैं, रुक्षांश। रुक्षांश को हम रे, रेसे भी कहते हैं, या अगर हम इजीली देखें तो हमारा पेट, पेट क्या करता है कि जब हम भोजन, जो हमारा भोजन नहीं पच पाता है तो क्या कर दिया जाता है ना कि बिना पचे भोजन को बाहर निकाल दिया जाता है। तो रुक्षांश हमारा क्या करता है कि भोजन निकालने में यह सहायता करता है, यानी यह क्या है, भोजन निकालने में यह सहायक है, ठीक है। तो यहाँ पर जल क्या है, पोषक तत्वों को अवशोषित करने में, यानी पोषक तत्वों को खींचने में क्या करता है, यह सहायता करता है। यानी पोषक तत्व तो आप समझ ही रहे हैं यार, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण। तो यार अब इतना बात तो आपको आता ही होगा। तो और भी बातें हैं जो कि आप इजीली समझ सकते हैं। यहाँ पर है आयोडीन की कमी से यार घेंघा रोग होता है, और इसके बाद है एनीमिया रोग जो होता है आपको लौह तत्व की कमी से होता है। तो यह सब बहुत सारे पोषक तत्व हैं, ये सब आपको ख्याल रखनी है जो जो बातों को मैं यहाँ पर शेयर किया हूँ, ठीक है। तो यार यह भी बातें आपको समझ आई कि नहीं आई। तो गाइस यहाँ पर और भी बातें हैं जो कि आप देख सकते हैं दंत क्षय यानी दंत आपका जो दांत है वो आपको सड़ने लगेगा। कब? जब आप कैल्शियम का उपयोग कम करते हैं, ठीक है, और आपको सड़कर टूट जाएगा। तो गाइस यह थी chapter आपको समाप्त हो गई है और इस chapter में और कुछ नहीं था, बस इतना ही था इस chapter में। तो गाइस यह वीडियो बहुत कैसा लगा आपको? अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हैं तो बस एक सब्सक्राइब कर दीजिए, बस हमें वही में खुशी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप अगर इजीली देखें तो हम यहाँ पर लिख भी दिए हैं कि गाइज स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल फिर से गाइज science mahal पर, और यहाँ पर लिखा हुआ the end, यानी यह जो है समाप्त हो गया। और मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहना और जुड़े रहना। तो मैं हूं pappu bhai और आप सभी का स्वागत है हमारा फिर से एक science mahal चैनल पर। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है, बने रहें, जुड़े रहें। चलिए वीडियो आज का यहीं पर फिनिश।